गुरुग्राम में भारी बारिश के चलते मुख्य सड़कों पर पानी भरने के कारण लगातार जाम की समस्या बढ़ रही है, जिसके कारण आवाजाही में लोगों को खासी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। हमारे ब्यूरो हेड कपिल गौर ने गुरुग्राम उपायुक्त निशांत यादव से जल भराव और अन्य समस्याओं पर बातचीत की। देखिए रिपोर्ट।
मानसून का मौसम है और ऐसे में आधे से ज़्यादा गुरुग्राम पानी के अंदर डूबा हुआ है। हालाँकि दावे तो बड़े किए गए थे कि गुरुग्राम को सिंगापुर बनाएँगे, लेकिन अगर गुरुग्राम को गुरुग्राम ही रहने दे तो गनीमत होगी। डीसी निशांत यादव गुरुग्राम के मेरे साथ मौजूद हैं, उनसे जानेंगे। सर, बड़े दावे किए गए थे जब आपने ज्वाइन भी किया था कि गुरुग्राम की सड़कें से आपने कहा था आप जब आप गुजरते हैं तो बड़ा अशेम्ड फील होता है। आज क्या कहेंगे सर, आधा गुरुग्राम जो है वो पानी में डूबा हुआ है।
देखिए, जो स्पॉटेड जो 112 के करीब पॉइंट्स थे जहाँ पे हर बारी जल भराव होता था, वहाँ पे जिस हिसाब से तैयारियाँ की गई हैं, काफ़ी हद तक काफ़ी जगह पॉइंट्स पे हमें इस बार पानी के भराव से निजात मिली है। कुछ ट्रेडिशनल पॉइंट्स नेशनल हाईवे पे अभी भी हमारे लिए परेशानी का सबब बने हुए हैं, क्योंकि वहाँ पे despite best efforts technical issues होने की वजह से पानी पूरी तरीके से नहीं निकल पाया और चूँकि पिछले दो दिन में लगातार बड़ी मात्रा में बारिश हुई है, इसकी वजह से भी पानी काफ़ी समय तक रहा। लेकिन सभी सरकारी एजेंसियों की कोशिश ये थी कि जल्दी से जल्दी जितना हो सके दो तीन चार घंटे में पानी वहाँ से निकाल दिया जाए। पर्टिकुलरली सैटरडे नाइट और संडे नाइट जो बारिश हुई है, उसके दौरान हमारी सभी एजेंसी, चाहे वो जीएमडीए की टीम हो, एमसीजी की टीमें हो, प्रशासन की टीमें हों, रात पर भर लग करके उन्होंने ड्रेन आउट पानी से किया है और एज ए रिजल्ट ज़्यादातर एरियाज़ में आप देखेंगे कि लंबे समय तक जल भराव नहीं रहा है।
सर, सरहुल जो बॉर्डर है वहाँ पे गुरुग्राम और दिल्ली के बीच में कई घंटों का जाम रोज़ आने जाने वाले लोग देखते हैं, उसको सहन भी करते हैं। ऐसे में आपने कहा है कि वहाँ पे फ्लाईओवर बनना ही एक एकमात्र उपाय हो सकता है जाम से निजात पाने के लिए, लेकिन सर वो लंबा प्रोसेस है, क्या टेम्परेरी राहत कुछ लोगों को मिल पाएगी?
हमने इसमें ट्रैफिक विभाग को कहा है कि इसमें इसी किसी तरीके की कोई सॉल्यूशन अगर वो निकाल पाएँ जिसमें ट्रैफिक री इंजीनियरिंग करके हम ट्रैफिक को इस हिसाब से चलाएँ कि जाम कम से कम लगे, वो इसका एक सॉल्यूशन देखने के लिए हमने कहा है। साथ ही नेशनल हाईवे से मुद्दा टेकअप किया है कि इसका जो सिस्टमिक सॉल्यूशन है, लॉन्ग टर्म सॉल्यूशन है, वो इस पर ज़रूर करें।
सर लास्ट सवाल आपसे, जैन पर्व आने वाला है, पर्युषण पर्व, इसको लेकर के नगर निगम की तरफ से भी गाइडलाइन जारी है, प्रशासन की तरफ से भी क्या कहा गया है कि अवैध जो बूचड़ खाने हैं और मीट की दुकानें हैं वो बंद रहेंगी। तो क्या सर इसमें वैध दुकानें ही बंद रहेंगी या सिर्फ इनमें अवैध का भी नंबर आएगा?
ये यूएलबी विभाग की तरफ से सभी नगर पालिकाओं और नगर निगमों को ये डायरेक्शंस गई हैं और इसमें सभी प्रकार की शॉप्स बंद रखने के लिए कहा गया है। और इसमें जहाँ तक मेरे संज्ञान में है कि एमसीजी की तरफ से भी डायरेक्शंस निकाली गई हैं।
बहुत धन्यवाद सर। तो गुरुग्राम में बारिश का माहौल जारी है, देखना होगा कि आने वाले समय में बारिश और कितना गुरुग्राम के लोगों को और आने जाने के वाले लोगों को परेशान करती है। कैमरा पर्सन अमित के साथ कपिल गौड़, जे ट्वेंटी।